अब बारी है एक त्री चीज समोसा की तीन तरह के चीज समोसी के अंदर वही समोसे आलू से बन सकते हैं, प्यास से बन सकते हैं, कीमे से बन सकते हैं, चोकलेट से बन सकते हैं, चीज से भी बन सकते हैं, थोड़ा अलग है, लेकिन क्या क्या करना है मैं आपको बताता हूँ, इ इसकी पकने के बाद में, जो कंसिस्टेंसी है, वो बढ़ी अच्छी हो जाती है, दूसरा चीज है मेरे पास, ये प्रोसेस चीज, ये भी ग्रेट करके, और उसके साथ साथ, इसमें हम डालते हैं, अपना होममेड चीज, पनीर, ये लीजे, और अब इसके साथ प्रोड़ा नमक, जादा नहीं, क्योंकि जो चीज है, खास दोर से प्रोसेस चीज, उसमें नमक है, और तीखा बन, क्रश्ट रेट चिलीज, और धनिया, धनिया जो है वो जड़ा धनिया चाहिए हमें, और अब तीनों चीजों को मिला लें, अब इस समोसा बनाने के लिए, ये मेरे पास है समोसे की पट्टी, ये बजार में बनी बनाई मिल जाती है, तो ये ले ले लेते हैं, और ये थोड़ा पानी, खास तोर से ये किनारों पर ये अब ये जो हमारे पास mixture है ये ले लेते हैं और थोड़ा इसे दबा दें इस तरह से ये ऐसे दबाएं फिर इस तरह से रोल करें इस तरह से ये देखिए ये रोल हो गया और यहां पर थोड़ा ज़्यादा पानी ये पानी और अब इसे दबा दें खास तोर से ये जो खुले हुए किनारे हैं उसे दबा देना है कुछ समोसे और बना लें फिर तल लेते हैं चलिए देखते हैं कि क्या हाल है तेल का यहां पर तेल तो रेडी है जो हम पंजाबी समोसे बनाते हैं उसको मीडियम हीट फिफ्राइ करना होता है और मीडियम से एक्शली लो लेकिन ये जो समोसे हैं इसके लिए आप जो आँच है वो जादा धीरे नहीं रखें थोड़ी तेज ही होनी चाहिए यानि बड़ी जल्दी बन जाते हैं ये पट्टी समोसा और एकडम क्रिस्प करारे जैसे ही थोड़ा और इसमें रंग आएगा इसको निकाले और उसके बाद इसे परोसें गर्मा गरम अब ये जो समोसे हैं ये तयार हो चुके हैं हलके गोल्डन ब्राउन चलिए अब निकाल लेते हैं इन सुनहरे ग और अब इसको जड़ा काट के देखते हैं कि अंदर क्या हाल है इसका आहा ये देखिए अंदर चीज जो है वो मेल्ट हो चुका है और बाहर एकडम क्रिस्प करारा नोट करें इसके इंगीजिस और उसके बाद इसका है इसके लिए में चाहिए सोला समोसा बट्टी आदा क मौजए्लेला चीज ग्रेट किया हुआ, आदा कप प्रोसेस चीज ग्रेट किया हुआ, आदा कप पनीर ग्रेट किया हुआ, नमक स्वाधानासार, एक चोटा चमच कुट्यवी लाल मिर्च्, और तीन मड़े चमच हरा धनिया, बार इक कटा हुआ और तलने के लिए तेत, इसे बनाने के लिए एक बोल में मॉजरेला चीज, प्रोसेस चीज और पनी ले लें, अब इसमें नमक, कुटीवी लाल मिल्ज और कटा हुआ हरा धनिया डाल कर मिक्स कर लें। अब समोसा पट्टी के किनारों पो पानी लगाएं और तयार स्टफिंग का एक भाग इस पट्टी पर रखें और इसे लपेट कर इसके समोसे तयार कर लें। अब एक कडाई में घीया तेल गरम करके इसके अंदर इन तयार पट्टी वाले समोसों को सुने रहा हुने दक तलें और गर्मा गरम सर्व करें।